आज हम physiotherapy फील्ड के बारे में कुछ डिस्कस करते हैं। physiotherapy को पैरामेडिकल साइंस का दर्जा दिया गया है, लेकिन ये किसी मेन स्ट्रीम मेडिकल ट्रीटमेंट से कम नहीं है। physiotherapy इस्तेमाल करने से काफ़ी पेशेंट्स को अपने न्यूरोमस्कुलर और बोन या जॉइंट प्रॉब्लम्स के पेन से बहुत अच्छा रिलीफ मिला है। नॉर्मल लोगों का मानना होता है कि सिर्फ इन्हीं प्रॉब्लम्स के लिए लोग फिजियोथेरेपिस्ट के पास जाते हैं, लेकिन ऐसी बात नहीं है। कार्डियक डिसऑर्डर्स, छोटे बच्चों की बीमारियां, बुज़ुर्ग लोगों की बीमारियां, इन सब चीज़ों के लिए भी physiotherapy में बहुत अच्छे ट्रीटमेंट्स पाए गए हैं। physiotherapy एक मेन स्ट्रीम ट्रीटमेंट के तौर पर ली जा सकती है या आपकी जो दूसरी मेन स्ट्रीम ट्रीटमेंट चालू है उसी के साथ साथ आप physiotherapy सेशंस भी अटेंड कर सकते हैं। Exercises, stretches, traction, cold application, heat application, wax bath, paraffin bath, ये physiotherapy में इस्तेमाल किए गए आम तौर पर के टेक्निक्स हैं। physiotherapy में काफ़ी एडवांस्ड रिसर्च होने की वजह से नए टेक्निक्स और मेथड्स दिन बर दिन बढ़ते ही जा रहे हैं। physiotherapy का स्कोप भी बहुत बढ़ता जा रहा है और आजकल लोग अपने डॉक्टर के ट्रीटमेंट के साथ साथ physiotherapy ट्रीटमेंट लेना भी प्रेफर करते हैं। फिजियोथेरेपिस्ट बहुत कम बार मेडिसिन्स का इस्तेमाल करते हैं, लेकिन कभी ज़रूरत हो तो वो पेन किलर्स, मसल रिलैक्सेंट्स या नर्व टॉनिक्स का इस्तेमाल भी करते हैं। अगर आपको ऑर्थोपेडिक कंप्लेंट्स हो, अगर आप बुज़ुर्ग हो और आपको लॉस ऑफ बैलेंस की तकलीफ़ हो, अगर आपके घर में कोई छोटा बच्चा है जिसके लिम्स यानी हाथ पैरों की डेवलपमेंट अच्छे से ना हुई हो, तो अपने फिजियोथेरेपिस्ट को कांटेक्ट करने की देरी ना करें। अगर आप physiotherapy ट्रीटमेंट लेंगे तो पेनफुल इंजेक्शन्स और सर्जिकल मेथड्स आपको इस्तेमाल ना करने पड़े, इसकी भी संभावनाएं बहुत बढ़ जाती हैं। Take care of your health, be healthy, be happy. यह वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया।